एक ऐसा जानलेवा गेम जिसमें गैलेक्सी की सभी टीम पार्टिसिपेट करती थी। उन सभी को बहुत सारे पावर बॉल्स का यूज़ करके दूसरी टीम के नेट में गोल करना होता था, जिसमें हम इंसानों की टीम हमेशा हार जाती थी। लेकिन एक लड़का जिसके पास टेलीपोर्टेशन पावर थी, वो इस टीम में ज्वाइन हो जाता है। उसके पास बहुत ही अलग अलग टेक्निक्स थी, जिसका यूज़ करके वो इंसानों की टीम को पहली बार क्वालिफाई कराता है। तो अभी उन्हें पता चलता है कि वो सिर्फ़ एक गेम नहीं है, एक बहुत ही खतरनाक एलियन जो पूरी दुनिया पर कब्जा करना चाहता था, उसने ही ये गेम बनाया था और अब वो दुगनी पावर के साथ वापस आ चुका है। तो देखना है कि क्या वो अपने एक बहुत ही बड़ी क्रिएचर का यूज़ करके सारी दुनिया को डिस्ट्रॉय कर देगा, या फिर वो लड़का अपनी पावर को सबसे अच्छा कंट्रोल करना सीखकर उस एलियन को उसी के गेम में हरा देगा। ये तो देखकर ही पता करना पड़ेगा। कहानी की शुरुआत में हमें 2071 का अर्थ दिखाया जाता है और वहाँ के सारे इंसान काफ़ी मुसीबतों से जूझ रहे थे। अर्थ इतना एडवांस होने पर भी उनके पास खाने पीने के लिए ज़्यादा चीज़ें बची नहीं थी और वो सारे लोग कैसे भी करके अपना गुजारा करते रहते हैं। यहाँ पर हमें एक लड़का दिखाया जाता है जिसका नाम एंटोन था और वो दीवार पर बनी हुई एक पेंटिंग को घूरता ही जा रहा था। एंटोन पानी भरने की लाइन में खड़ा हुआ था। यहाँ एक एलियन एंटोन को चुपके से देख रही थी और वो अपनी पावर का यूज़ करके एंटोन पर एक पोल गिरा देती है। लेकिन एंटोन था काफ़ी फुर्तीला। वो उस पोल से बच जाता है, लेकिन दूर जाकर गिर जाता है। वहाँ के सभी लोग एंटोन को एक लूजर समझते थे और उन्हें तो एंटोन को परेशान करने का सिर्फ़ एक बहाना चाहिए होता है, जिससे कि वो सब एंटोन के मज़े ले सके। यहाँ पर वो एलियन चली जाती है और वो एक दूसरे एलियन के पास आ जाती है, जिसका नाम चरनो था और वो पूरे गैलेक्सी में सबसे खतरनाक एलियन था, जो कि सालों पहले हुए वॉर की वजह से काफ़ी ज़्यादा घायल हुआ था और धीरे धीरे रिकवर हो रहा था। उस दूसरी एलियन का नाम वालिया था और वो चरनो की बेटी थी। चरनो ने ही वालिया को एंटोन को मारने के लिए भेजा था, क्योंकि चरनो एक बहुत ही पावरफुल वेपन बना रहा था, जिसके लिए उसे एक ऐसे प्रोटोजीन्स चाहिए थे जो कि खुद को रिकवर कर सके। और उसने ये पता लगा लिया था कि एंटोन के डीएनए में वो प्रोटोजीन्स अवेलेबल है तो इसीलिए चरनो ने अपनी बेटी को एंटोन को पकड़ने के लिए भेजा था। लेकिन वालिया फ़र्स्ट टाइम में फेल हो चुकी थी तो चरनो अपनी बेटी को प्रेशराइज करता रहता है कि वो कैसे भी करके एंटोन को पकड़ कर लेके आए। यहाँ सिटी में एक बहुत बड़ा spaceship घूमता रहता है, जो कि इतना बड़ा होने के बावजूद भी काफ़ी ज़्यादा स्टेबल था। और तब पता चलता है कि वो कोई spaceship नहीं, बल्कि एक बहुत बड़ा स्टेडियम था, जहाँ पर एक गेम खेला जाता था, जिसका नाम cosmoball था। उस गेम में गैलेक्सी की सभी पावरफुल टीम्स पार्टिसिपेट करती थी। हर एक टीम में चार चार प्लेयर होता था और उन्हें एक फायर बॉल का यूज़ करके पाँच बार हिट करना होता था ताकि वो अपने अपोनेंट का नेट खोल सके और उसके अंदर गोल कर सके। और जिस टीम ने सबसे पहले ये कर दिया, वो जीत जाता था। यहाँ पर हम इंसानों की भी टीम थी, लेकिन उसके अंदर सिर्फ़ तीन ही प्लेयर थे, बैन, बेली और नताशा। और उनके सामने एक बहुत ही खतरनाक एलियंस की टीम थी, जो कि उन्हें काफ़ी ज़्यादा टक्कर देते रहते हैं। हम इंसानों की टीम ने अभी तक एक भी मैच नहीं जीता था और ये बहुत ही ज़्यादा शर्म की बात थी। cosmoball का वो मैच पूरे सिटी में ब्रॉडकास्ट होता था, जिसे कि सभी लोग देखकर अपना एंटरटेनमेंट करते थे।
यहाँ पर एंटोन को cosmoball से काफी ज्यादा नफरत थी, क्योंकि वो समझता था कि सभी लोग अपनी अपनी जॉब छोड़कर टाइम पास कर रहे हैं। यहाँ पर वो मैच चालू रहता है जिसमें कि इंसानों की टीम हमेशा की तरह हार रही थी और वो एलियंस फायर बॉल का यूज करके पांच बार हिट करने में कामयाब हो जाते हैं और उन एलियंस की टीम का एक स्ट्राइकर फाइनल गोल करने में कामयाब हो जाता है और एलियंस की टीम जीत जाती है। एंटोन यहाँ पर अपने घर पर आ जाता है और कुछ दिनों से उसकी माँ की तबीयत काफी ज्यादा खराब चल रही थी। जब वो घर पर आता है तो उसकी बीमार माँ जमीन पर पड़ी थी। एंटोन अपनी माँ को उठाता है और वो तुरंत मेडिकल स्टोर चला जाता है, जहाँ पर उसे एक लड़की मिलती है जिसका नाम आन्या था और वो एंटोन की दवाई चुराने में मदद करती है। एंटोन अपनी माँ के लिए दवाई जमा ही कर रहा था, तभी अलार्म बजने की वजह से वहाँ पर पुलिस ऑफिसर्स आ गए थे, जिन्हें देखकर वो दोनों भागने लगते हैं। पर एंटोन पकड़ा जाता है, लेकिन वो आन्या को बचाना चाहता था, इसीलिए वो उन ऑफिसर्स को डिस्ट्रैक्ट करता रहता है और सही मौका देखकर वहाँ से भागने लगता है। पर एक जीप बहुत तेजी से आकर उससे टकरा जाती है और एंटोन उसके साथ चला जाता है। जब वो ऑफिसर्स वहाँ आकर देखते हैं तो उन्हें दवाइयों के सिवा वहाँ पर कुछ भी नहीं मिलता और तब हमें पता चलता है कि वो आदमी जिसने एंटोन को टक्कर मारी थी वो और कोई नहीं वालिया थी, जिसने कि अपना रूप बदल लिया था। और वो लड़की जो एंटोन को मिली थी वो भी वालिया ही थी, क्योंकि वालिया को कैसे भी करके एंटोन का दिल जीतना था, जिससे कि बाद में वो उसे मार सके और उसका डीएनए अपने फादर को दे सके। यहाँ पर एंटोन काफी ज्यादा डर गया था और इसी डर की वजह से उसके बॉडी में जो प्रोटोजीन्स थे वो एक्टिवेट हो गए थे और एंटोन अब पहली बार टेलीपोर्ट हो सकता था। वो तेजी से यहाँ से वहाँ जाता रहता है और आन्या के पास पहुंच जाता है। उसके बाद आन्या जो कि वालिया ही थी वो एंटोन को एक जगह पर लेके जाती है जो वालिया का सीक्रेट अड्डा हुआ करता था। वालिया एंटोन को thanks करती है उसकी जान बचाने के लिए और वो उसकी काफी ज्यादा तारीफ करती रहती है। वालिया एंटोन के बालों पर हाथ घुमाती है और उसके थोड़े से बाल तोड़ लेती है ताकि वो उसका डीएनए कैप्चर कर सके। वालिया उन बालों के सैंपल को अपने फादर के पास भेज देती है ताकि वो एंटोन का डीएनए एक्सट्रैक्ट कर सके और अपना पावरफुल हथियार बना सके। लेकिन एंटोन के इतने थोड़े से बालों से वो प्रोटोजीन्स एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते थे, जिससे कि वालिया का ये भी प्लान फेल हो जाता है। यहाँ पर एंटोन जब अपने घर पर आता है तो इसके यहाँ वही इंसानों की टीम आ गई थी जो कि cosmoball के मैच में फाइट करती थी। उन सभी का एक मास्टर था जिसका नाम बेलो था और उसे एंटोन की टेलीपोर्टेशन पावर का पता चल गया था, तो वो सभी एंटोन को अपने टीम में शामिल करने आए थे और उन्हें एक प्लेयर की भी सख्त जरूरत थी। लेकिन एंटोन उन्हें मना कर देता है क्योंकि उसे वो गेम बिल्कुल नहीं अच्छा लगता था और उसे अपनी बीमार माँ की देखभाल भी करनी थी। तभी नताशा एंटोन की माँ की बीमारी को देखते रहती है और वो कहती है कि वो एंटोन की माँ की बीमारी ठीक कर सकते हैं, लेकिन इसके बदले में एंटोन को टीम में आना पड़ेगा। एंटोन के पास इससे अच्छा मौका नहीं था अपनी माँ की बीमारी ठीक करने का, तो इसीलिए वो हाँ कर देता है वो गेम खेलने के लिए। मास्टर बेलो एंटोन को लेकर स्टेडियम में आ जाते हैं और नताशा एंटोन के ब्लड सैंपल कलेक्ट करते रहती है। नताशा एंटोन के डीएनए का यूज करके एक छोटा सा रोबोट बनाती है जो कि हमेशा एंटोन के साथ रहेगा और कंपटीशन के टाइम पर उसका कवच बन जाएगा। उसके सभी टीममेट्स के पास अपने अपने वेरिएंट थे, जो कि उन्हें टाइम टाइम पर गाइड करते रहते थे। यहाँ पर एंटोन प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देता है और शुरुआत में वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा था। उसे तो कुछ भी समझ ही नहीं रहा था कि आखिर करना क्या है। पर जैसे ही वो अपनी टेलीपोर्टेशन पावर का यूज़ करता है, वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाता है और सभी लोग उसे देखकर चौंक ही जाते हैं। और अब काफ़ी ट्रेनिंग के बाद एंटोन अपने टीममेट से भी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करने लगा था। यहाँ पर मास्टर बेलो अपनी कमेटी से बात करता रहता है और वो सब एंटोन की माँ की बीमारी के बारे में बात करते रहते हैं कि वो कैसे उसे ठीक कर सके। और मास्टर बेलो को ये डील करना ही होगा। सभी लोगों को पता चल गया था कि एंटोन एक बहुत अच्छा प्लेयर है तो वो किसी भी हालत में उसे खोना नहीं चाहते थे। यहाँ पर नताशा एंटोन से काफ़ी ज़्यादा बातें करते रहती है और जैसे लग रहा था कि वो उसे पसंद भी करने लगी है। वालिया यहाँ पर अभी भी एंटोन पर नज़र रखते रहती है और वो अपने इंसानी रूप में एक बार फिर से एंटोन से मिलने जाती है। वालिया यहाँ पर एंटोन को बताती है कि उसे भी cosmoball बिल्कुल नहीं अच्छा लगता और वो एंटोन की माँ की बीमारी को ठीक कर सकती है। तो एंटोन को अब वो गेम खेलने की कोई भी ज़रूरत नहीं थी। वालिया एंटोन को एक पॉइजनस सीड देती है और उसे stadium में गिराने के लिए कहती है, जिससे कि वो गेम बीच में ही रुक जाएगा और एंटोन अपनी माँ के पास वापस जा पाएगा। पर तभी वहाँ पर नताशा आ जाती है और वो एंटोन को वालिया के साथ देख लेती है। वालिया तो उसे किसी करने वाली होती है और उसके हाथ में वो सीट पकड़ा देती है। इसके बाद एंटोन वहाँ से चला जाता है। यहाँ पर एंटोन और बाकी सब सूटअप करते रहते हैं और वो अपने छोटे छोटे रोबोट्स का यूज़ करके एक कॉस्ट्यूम के अंदर आ जाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था। पर एंटोन कैसे भी करके उस सीट को दबाकर stadium पर ही फेंक देता है और वो सब कंपटीशन के लिए आ जाते हैं। stadium में जाने पर एंटोन को बहुत सारी ऑडियंस दिखती है और इतनी ऑडियंस उसने आज तक नहीं देखी थी। एंटोन की बाकी टीम गेम खेलना स्टार्ट कर देती है और उन एलियन से काफ़ी ज़्यादा फाइट करते रहती है। लेकिन एंटोन को उस गेम में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था तो वो अपने टीममेट्स के साथ नहीं खेलता और वहीं पर बैठ जाता है। जब मास्टर बेलो ये देखते हैं तो वो गेम को वहीं पर रोक देते हैं और एंटोन को लेकर एक जगह पर आ जाते हैं। मास्टर बेलो एंटोन को बताते हैं कि इसी गेम का यूज़ करके वो एक बहुत ही पावरफुल एलियन को हरा सकते थे, जिसका नाम चरनो था। और इस गेम का पार्टिसिपेंट होना सभी लोगों को थोड़ी होप प्रोवाइड करता था कि वो उस एलियन से जीत सकते थे। और तब जाकर एंटोन को अपनी गलती का एहसास होता है और वो उस पॉइजनस सीड के पास चले जाता है। लेकिन वो सीड अपना काम करना स्टार्ट कर चुका था और वो धीरे धीरे करके पूरे stadium में फैल रहा था। एंटोन तुरंत वहाँ पर चला जाता है और सभी को वहाँ से जाने के लिए कहता है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो सकता था। पर उसकी बात कोई भी सुन नहीं रहा था। वो पॉइजन तो दीवारों तक पहुँच गया था। तभी मास्टर बेलो उस पॉइजन को देख लेता है और अपनी पावर का यूज़ करके उन सभी को बर्फ़ में कन्वर्ट कर देता है। और यहाँ पर वो बड़ा सा stadium छोटे छोटे पार्ट्स में बटने लगता है, जिससे कि ऑडियंस को कुछ भी ना हो और वो सेफ़ जगह पर चले जाएँ। नताशा यहाँ पर बचे हुए लोगों को निकालते रहती है और तभी उसके ऊपर बहुत सारे फायर बॉल्स आने लगते हैं। एंटोन तुरंत वहाँ पर पहुँच जाता है और नताशा को बचाता रहता है। पर वो एलियन जो अभी भी मैच खेलना चाहते थे, वो एंटोन पर हमला करते रहते हैं। एंटोन कैसे भी करके नताशा को बचाता है और उसे नीचे लेके आ जाता है। इसके बाद वो वालिया के पास चले जाता है और उससे पूछता है कि उसने ऐसा क्यों किया। एंटोन को नहीं पता था कि वो सीट पॉइजनस है और वो सभी ऑडियंस को मार देगी। पर तभी वालिया अपने असली फॉर्म में आ जाती है। वालिया एंटोन के बहुत सारे डीएनए कलेक्ट कर लेती है और उसे अनकॉन्शियस कर देती है।
यहाँ पर एंटोन का छोटा सा रोबोट उसे ढूंढता रहता है और उसके पास आकर उसे हील करता है। चर्नो को अब एंटोन का प्रोटोजीन मिल गया था और वो उसका यूज़ करके अपने सबसे पावरफुल वेपन को बनाता है। काफ़ी ज़्यादा प्रोसेस करने के बाद उसका वेपन तैयार हो जाता है और वो खुद अपने बनाए गए वेपन के अंदर चला जाता है, जो कि एक बहुत बड़ा क्रिएचर था और वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक दिख रहा था। वो बड़ा सा क्रिएचर बाहर निकल जाता है और सब कुछ तबाह करता रहता है। चर्नो अंदर से उस क्रिएचर को कंट्रोल कर रहा था और वो तेज़ी से आसमान की तरफ़ चला जाता है। मास्टर बेलो अपने सभी टीम से बात करता रहता है कि उन्हें कैसे भी करके अपने पूरे अर्थ को बचाना पड़ेगा और उसे प्रोटेक्ट करना पड़ेगा और वो अपने कमेटी वालों से मदद मांगने चला जाता है। एंटोन यहाँ पर अपनी माँ के पास आ जाता है और वो काफ़ी ज़्यादा उदास होता है क्योंकि उसकी वजह से ही सभी लोग खतरे में आ गए थे और अब पूरे अर्थ पर वो एलियन हमला करने लगेगा। एंटोन की माँ उसे समझाती है कि गलती सबसे होती है, पर इसके बाद वो अपनी गलती को कैसे सुधारते हैं, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर वो क्रिएचर स्पेस में आ गया था और अर्थ पर हमला करने वाला था, जो कि cosmoball गेम को चर्नो ने ही बनाया था तो वो अपने बनाए गए बहुत ही पावरफुल फायर बॉल्स को अर्थ के तरफ़ फायर कर देता है। वो फायर बॉल्स इतने तगड़े थे कि वो सामने वाले किसी भी चीज़ को तबाह कर दे रहे थे। cosmoball की सभी टीम्स उसे रोकने के लिए चले जाती है और अपने स्पीड का यूज़ करके उन फायर बॉल्स को रोकते रहती है। लेकिन सिर्फ़ इतना काफ़ी नहीं था, उन फायर बॉल्स की क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा थी। यहाँ पर मास्टर बेलो की कमेटी आ जाती है और वो उस क्रिएचर को एक ट्रैप में फंसाने का ट्राई करते हैं। लेकिन चरणों को इस बात का पहले से ही पता था कि वो लोग उसे रोकने ज़रूर आएँगे। इसीलिए उसने अपने पास एक पावरफुल वेपन रखा था जो कि उनके सभी शिप को एक एक करके तबाह करता रहता है और मास्टर बेलो उसे देखते ही रह जाते हैं। यहाँ पर नताशा और बाकी सब उन फायर बॉल से लड़ते रहते हैं, लेकिन वो उन्हें काफ़ी ज़्यादा डैमेज दे रहे थे। तो चोट लगने की वजह से नताशा नीचे गिरने लगती है। यहाँ पर जब वो फायर बॉल्स अर्थ पर गिरने लगती है, तब एंटोन का ध्यान उनके तरफ़ जाता है। वो अर्थ के सभी लोगों को एक सेफ़ जगह पर लेके जाता है और अपने दोस्तों की मदद करने वहाँ पर आ जाता है। वो उन फायर बॉल से लड़ता रहता है, लेकिन एक फायर बॉल उसे लग जाता है और वो तेज़ी से ज़मीन पर गिर जाता है, जिससे कि उसके सभी कपड़े फट गए थे। तभी उसका छोटा सा रोबोट वहाँ आता है और उसके बॉडी से ज्वाइन हो जाता है, जिससे कि उसके बॉडी पर एक पावरफुल शील्ड बन जाती है और एंटोन निकल पड़ता है उन फायर बॉल से फाइट करने के लिए। वो अब काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से उन फायर बॉल्स को तबाह कर रहा था और ये स्पीड देखकर तो उसके टीममेट्स इंप्रेस ही हो जाते हैं। वो लगातार उन फायर बॉल्स को तबाह करते जा रहा था। यहाँ पर मास्टर बेलो अपने असली फॉर्म में आ जाते हैं और वो नताशा के साथ चरणों के पास चले जाते हैं। वो चरणों को समझाते हैं कि उसे रुकना पड़ेगा, नहीं तो वो उसे मार देंगे। पर चरणों अब पीछे कैसे हटने वाला था? वो मास्टर बेलो पर हमला करते रहता है, लेकिन चरणों के पास अब एंटोन के भी डीएनए थे, जिससे कि वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल भी हो गया था। वहाँ पर वालिया भी आ जाती है, जो कि नताशा के साथ फाइट करते रहती है। वो नताशा को एक जगह पर रोक देती है। यहाँ पर एंटोन स्पेस में आ गया था और वो तेज़ी से मास्टर बेलो की तरफ़ बढ़ रहा था। मास्टर बेलो चरणों को फ्रीज करते रहते हैं और अपनी पावर का यूज़ करके उसे पूरा बर्फ़ में कन्वर्ट कर देते हैं। पर वालिया यहाँ पर मास्टर बेलो को भी रोक देती है। वो अपने फादर को बर्फ़ से आज़ाद करती है और अब चरणों काफ़ी ज़्यादा गुस्से में हो गया था। चरणों मास्टर बेलो को पकड़ लेता है और उसे मारने ही वाला होता है, तभी वहाँ पर एंटोन आ जाता है और वालिया को पकड़ लेता है। वो उसे मारने की धमकी दे रहा था, लेकिन चरणों को इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला था। वो तो अपनी बेटी को भी मार देता है।
है, लेकिन एंटोन के कवच को तोड़ नहीं पाता और एंटोन उस क्रिएचर के बॉडी के अंदर धंस जाता है। चर्नो यहाँ पर अपने टेंटिकल्स का यूज करके मास्टर बेलो के बॉडी में घुसा देता और मास्टर बेलो मर जाते हैं। एंटोन यहाँ पर एक अलग ही जगह पर आ गया था जहाँ पर वो बड़ा सा क्रिएचर प्रेजेंट था। वो एंटोन को दौड़ाता रहता है और एंटोन तेजी से एक दरवाजे की तरफ भाग रहा था, पर वो वहाँ जाकर रुक जाता है और वो बड़ा सा क्रिएचर भी एंटोन के पीछे रुक जाता है। एंटोन उस क्रिएचर को घूरता रहता है और उसे बताता है कि वो गलत काम कर रहा है, वो पूरे अर्थ को तबाह करना चाहता था, पर वो क्रिएचर एंटोन पर चिल्लाता रहता है, लेकिन एंटोन उस क्रिएचर को जरा सा टच करता है और उसे शांत कर देता है। यानी कि एंटोन के पास ये भी पावर थी कि वो एलियन और क्रिएचर से बात कर सकता था और उसने उस क्रिएचर को अपने तरफ कर लिया था। अब यहाँ पर चर्नो उस क्रिएचर को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था और वो क्रिएचर लगातार चर्नो की कोई भी बात नहीं मान रहा था, जैसे कि उसने अपना ओनर चेंज कर लिया हो और शायद से उस क्रिएचर ने अपना ओनर एंटोन को चूज किया था, इसीलिए वो अपने अंदर से चर्नो को बाहर निकालता है और उसे जलते हुए सन के अंदर फेंक देता है, जिससे कि चर्नो मर जाता है। एंटोन नताशा के पास जाकर उसे बचा लेता है। चर्नो के मरने के बाद अर्थ पे जो फायरबॉल्स तबाही मचा रहे थे वो एकदम से रुक जाते हैं और डीएक्टिवेट हो जाते हैं। सारे लोगों को पता चल गया था कि वो अब बच गए हैं और वो सब काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं। मास्टर बेलो के जाने के बाद नताशा अब cosmoball कमेटी की हेड बन गई थी और वो सभी को मैसेज देते रहती है कि अब सब कुछ ठीक हो गया है और वो सब बिना किसी डर के साथ रह सकते हैं। और हमारी स्टोरी भी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इससे मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी या।